दोस्तों, यूनिवर्स में गैलेक्सीज ग्रेविटी से जनरेट की हुई एक निर्धारित स्पीड पर घूम रही हैं। ऑब्जर्वेबल मैटर उन्हें पकड़कर नहीं रख सकता था क्योंकि वो फैल सकती थी। तो कुछ ऐसा होना चाहिए था क्लस्टर्स के साथ भी। क्लस्टर्स असल में एक गुच्छा है बहुत सारी गैलेक्सीज का। अगर दोस्तों हम क्लस्टर्स को देखें तो आप देखोगे कि क्लस्टर में मौजूद गैलेक्सीज के ग्रह आपस में एक तरीके से बंधे हुए हैं। वो उसी जगह पर गोल गोल घूम रहे हैं, लेकिन वो उस जगह से कहीं और नहीं जा रहे। अगर आप सेंटर वाले ग्रहों को भी देखोगे तो भी स्पीड एक जैसी है और दूर वाले ग्रहों की स्पीड भी एक जैसी है। तो ऐसी कौन सी चीज हो सकती है जिसने इन ग्रहों को पकड़ के रखा हुआ है जो कि इन्हें फैलने नहीं दे रही? गैलेक्सीज में मौजूद ग्रहों का इतना मास नहीं होता कि वो उन्हें आपस में जोड़ कर रखे, फैलने ना दे। तो गैलेक्सीज के अंदर मौजूद ग्रह क्यों एक जगह पर गोल गोल घूम रहे हैं? वो पूरे ब्रह्मांड में फैल क्यों नहीं रहे? तो गाइस, उन्हें फैलने से रोक रहा है dark matter. गैलेक्सीज को एक्स्ट्रा मास और एक्स्ट्रा ग्रेविटी देता है dark matter, जिससे कि वो आपस में जुड़े रहें और फैले ना। लेकिन ये dark matter असल में है क्या? तो चलिए दोस्तों इसके बारे में जानते हैं। तो मैं हूं गौरव और आप देख रहे हो rare science information. Video में आगे बढ़ने से पहले rare science information को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही साइंस से जुड़ी videos के लिए। असल में दोस्तों dark matter क्या है हमें नहीं पता, क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स के साथ इंटरेक्ट नहीं करता, जिसका मतलब है ये लाइट को भी रिफ्लेक्ट नहीं करता। इसीलिए इसे ढूंढना और भी मुश्किल है, क्योंकि ब्रह्मांड के अंधेरे में ऐसी चीज को ढूंढना जो कि अंधेरे की ही तरह काली है, उसे ढूंढना बहुत ही मुश्किल होगा। वैज्ञानिकों का मानना है कि dark matter को ग्रेविटेशनल इफेक्ट से ही देखा जा सकता है। अगर यूनिवर्स 100% है तो उसमें से 27% dark matter है। एक इंटरेस्टिंग थ्योरी के बारे में मैं आपको बताता हूँ। बारियोनिक मैटर। बारियोनिक मैटर में प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स तो होते हैं, पर ये इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रॉन्स को बाहर कर देता है। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। बारियोनिक मैटर के बारे में हम अगली वीडियो में जानेंगे। तो थ्योरी के मुताबिक ऐसा हो सकता है कि dark matter बारियोनिक या नॉन बारियोनिक मैटर से बना हो, ताकि वो यूनिवर्स के एलिमेंट्स को आपस में जोड़े रखे, फैलने ना दे। जो कि बारियोनिक मैटर भी लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता। मतलब अगर dark matter baryonic matter से बना है तो भी इसे स्पॉट करना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। ग्रैंड सेसो नेशनल लेबोरेटरी की एक स्टेटमेंट के अनुसार वो एक डिटेक्टर बना रहे हैं जिसमें वो ऑर्डिनरी मैटर की इंटरेक्शन dark matter से करेंगे, पर ऐसे डिटेक्टर को बनाना बहुत ही सेंसिटिव होगा। देखो, अब थोड़ा सा आसान भाषा में समझाता हूँ। अगर dark matter है जो असल में है, पर तो वो हमारे आसपास के ऑर्डिनरी मैटर के साथ कुछ ना कुछ प्रतिक्रिया जरूर करेगा, और इस प्रतिक्रिया कराने वाले डिटेक्टर को Gran Sasso National Laboratory dark matter detector बोल रही है। हाँ, ये बहुत बेहुदा है, पर अगर ये डिटेक्टर काम कर गया तो हम dark matter को समझ पाएंगे, एक रहस्य सुलझा पाएंगे। पर ये प्रक्रिया के लिए dark matter के पार्टिकल्स ये कहाँ से लाएंगे ये मैं नहीं बता सकता। dark matter पर बहुत सी रिसर्चेस की जा रही हैं, पर अभी तक हम इसके बारे में कुछ ज्यादा नहीं जान पाए हैं। देखो, dark matter का मास तो होता है, पर इसकी अपनी रेडिएशन नहीं होती। ब्रह्मांड में मौजूद स्टार्स और गैलेक्सीज की लाइट या रेडिएशन होती है, पर ज्यादा दूरी होने के कारण हमें लाइट नहीं दिखती। फिर हम उसकी रेडिएशन से उसकी मौजूदगी का पता लगाते हैं। पर dark matter की ना रेडिएशन है और ना ही लाइट है, इसीलिए ये फिजिक्स के एकदम उलट है। अब सवाल आता है कि dark matter कहाँ है। गाइस, हमारे यूनिवर्स का 85% मटेरियल dark matter से बना हुआ है, तो ऐसा हो सकता है कि dark matter हमारे चारों तरफ हो, लेकिन इस बात में पूरी सच्चाई नहीं है, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि अभी हम dark matter के बारे में कुछ नहीं जानते, बस इतना ही जानते हैं जितना मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, क्योंकि मैं कुछ भी अपनी तरफ से नहीं डालता बाकी यूट्यूबर्स की तरह वीडियो को लंबी करने के लिए। तो दोस्तों, अगर आपको dark matter के बारे में पूरी जानकारी हो गई हो तो मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। तब तक आप इस वीडियो को लाइक करिए, rare science information को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, क्योंकि इस समय मेरे को आपकी सपोर्ट की काफी जरूरत है। तो मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।